Morning, welcome to today's class. आज हम अपना वही statistics का टॉपिक आगे कंटिन्यू करते हैं। आज हम इसमें करेंगे डाटा को इंटरप्रेट कैसे करते हैं। अब तक हमने पिछले लेक्चर में डाटा को रिप्रेजेंट कैसे करना है टेबल के थ्रू किया था, जिसमें ग्रुप्ड और ungrouped फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन किया था, और फिर अगला किया था हमने ग्राफ के थ्रू, बार ग्राफ, हिस्टोग्राम्स। अब बारी है कि डाटा को हमने इंटरप्रेट कैसे करना है, इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा। उसके लिए हमारे पास तीन चीज़ें हैं, उन तीनों के थ्रू हम किसी भी डाटा को इंटरप्रेट करते हैं। कौन कौन सी है? पहली है mean, दूसरी है मीडियन और तीसरी है मेरे पास mode. ये है तीन चीज़ें, ठीक है। अब इन तीनों को क्या कहा जाता है? तीनों को कहते हैं measures of central tendency. Measures of central tendency क्यों कहते हैं ये? देखिए, क्योंकि ये मेजरमेंट के काम आते हैं, ये मेजरमेंट डिवाइसेस है, इसलिए meaures हो गए। पर central tendency का क्या मतलब है कि इनका जो आंसर आता है वो ऑलमोस्ट सेंट्रल वैल्यू ही होती है, सेंट्रल या मिडल वैल्यू के नज़दीक आसपास अप्रॉक्सीमेटली होता है, इसीलिए इन्हें measures ऑफ central tendency कहते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले हम एक एक करके शुरू करते हैं। तो पहला है मेरे पास mean. एक बात है कि हमने अब नाइन्थ क्लास में mean, मीडियन, mode करना है ungrouped डाटा का। अगली जब टेंथ क्लास में जाएंगे तब हम ये तीनों करेंगे पर ग्रुप्ड डाटा का, ठीक है। तो अब ungrouped डाटा का हम सबसे पहला मेजरमेंट कर रहे हैं mean. Mean किसे कहते हैं? Mean को दूसरा क्या कहते हैं? एवरेज। आम ही हम भाषा में बात करते हैं, आपने सुना होगा कि हम एक दूसरे को पूछता है कि आपकी गाड़ी की एवरेज कितनी है, आपके बाइक की एवरेज कितनी है। मतलब क्या होता है एवरेज का कि जितना अब तक आपकी बाइक या गाड़ी में पेट्रोल पड़ा है और कितने दिन का, कितने दिन आपका पेट्रोल चलता है, उसको डिवाइड करके हम निकालते हैं एवरेज, ठीक है। उसी तरह अब हमने अपने डाटा, आपको कुछ नंबर्स दिए हैं, उनका mean या एवरेज निकालना है, तो कैसे करेंगे? फॉर्मूला आइडिया वही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है लिखने का, ठीक है। दूसरी बात, अब सबसे पहले हमने mean और एवरेज को डिनोट कैसे करते हैं, तो कैसे डिनोट करते हैं? इट इज डिनोटेड बाय, इसे एक्स बार से करते हैं। एक्स, पहले एक्स डालते हैं, उसके ऊपर बार, बोलते कैसे हैं? एक्स बार, ठीक है। Mean या एवरेज को कैसे सिंबल करते हैं? एक्स बार, ठीक है। अब है क्या? Sum of observations divided by number of observations. क्या है? It is sum of all observations Divided by number of observations, divided by number of observations, ठीक है। अब मान लीजिए मैं एक क्वेश्चन लेती हूँ, फिर उससे हम इस बात को क्लियर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं एक क्वेश्चन ले लेती हूँ। क्वेश्चन है मेरे पास two three four five zero one three, फिर से थ्री फोर थ्री, ये नंबर्स हैं। अब मैंने इसका क्या फाइंड आउट करना है, mean या एवरेज, ठीक है। तो हमने अभी कहा कि sum of all observations divided by number, तो mean पहले एक्स बार बराबर, इसको हम मान लीजिए अब ये क्योंकि एक्स से डिनोट करते हैं तो ये एक्स वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये एक्स थ्री हो गया, ये एक्स फोर हो गया, ये एक्स फाइव हो गया, ये एक्स सिक्स हो गया, ये एक्स सेवन, ये एक्स एट, ये एक्स नाइन और ये एक्स टेन, ठीक है। तो अब सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशंस मतलब इन सारी का सम ऐड करना है, तो फॉर्मूला लिखूंगी X one plus X two plus X three plus X four plus X five plus X six plus X seven plus X eight plus X nine plus X ten divided by जितना कितनी नंबर है काउंट करें, दस है ना, हमने दस तक है तो डिवाइडेड बाय टेन, ठीक है। फॉर्मूले में क्या लिखते हैं, N divided by N, N मतलब कि जितनी डाटा दिया हुआ है उसकी काउंटिंग, ठीक है। अब इसको एक्स वन क्या है, two plus three plus four plus five plus zero, X five zero है, plus one plus three plus three plus four plus three divided by N कितना हमारे पास टेन। अब इन सबको ऐड करूंगी, दो और तीन जोड़े पाँच, पाँच और चार नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह में जीरो ऐड किया चौदह, एक पंद्रह, सोलह सतारह अठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस और चार पच्चीस, पच्चीस और तीन कितने हो गए अट्ठाईस। तो आंसर कितना आ गया अट्ठाईस बटे दस, ठीक है। अब ट्वेंटी एट को टेन से डिवाइड करना है, तो अगर नीचे जीरो तो इसको बहुत ही इजी तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं। जितनी जीरोस नीचे हैं पीछे से उतने अक्षर जोड़ के हमने पॉइंट लाना है। जितनी जीरो नीचे हैं पीछे से उतने ही हमने नंबर छोड़ देने हैं। एक जीरो है तो पीछे से एक नंबर छोड़ दिया, आठ छोड़ दिया तो उसके आगे क्या लगेगा पॉइंट, उसके आगे जो नंबर है वो लगा दिया। अगर कोई नंबर नहीं होता तो हम जीरो लगा देते, ठीक है। अब ये इसका आंसर हो गया। अब एक और बात देखिए, यहाँ पे मैंने ये एक्स वन एक्स टू कितना मुझे टाइम लगा लिखने में, तो इसको लिखने का एक शॉर्टकट मेथड भी है। क्या, sigma X I I varies from one to ten divided by N. ये नीचे वाला एन तो वैसे ही आना है, जो ऊपर वाला इतना लंबा चौड़ा ये तो दस थी, हमने फिर भी टाइम कम लगा। अगर बीस पच्चीस रकमें हो तो कितना लंबा टाइम लगेगा ना, और लिखते लिखते बंदा थक जाएगा। तो उसके लिए एक शॉर्टकट तरीका है ये। अब इसको क्या कहते हैं ये देखते हैं। इसको कहते हैं सिग्मा। क्या कहते हैं इसको? सिग्मा। कैसे डालते हैं? ऐसे ई की टाइप। इसका मतलब होता है ऐड, जोड़, प्लस, ठीक है।
एक्स आई क्यों यूज किया है? क्योंकि हमने इसको x one, x two, x three कहा है, तो इसलिए एक्स वन टू थ्री नीचे है तो नीचे आई, एक बार आई कहाँ से, आई की पहली वैल्यू वन है, लास्ट वैल्यू कहाँ पे खत्म होती है, दस पे, तो आई का हम बार बार क्या भरेंगे, एक बार एक दो तीन चार पाँच छः भर देंगे और उससे हमारा ये चीज़ लिखी जाएगी। तो इसलिए आई की वैल्यू कहाँ से शुरू की है, एक से लेकर दस तक। ये लिखने का ढंग है ऐसे, ठीक है। अगर यहाँ पे हम y one, y two, y three रखते तो यहाँ पे हम एक्स की जगह क्या लिखते, वाई आई लिख देते। आई की जगह जगह हम जे भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। बस एक जर्नल तरीका है कि हमने आई को पहले एक भर दीजिए, फिर दो भर दीजिए, फिर तीन भर दीजिए, फिर चार भर दीजिए। और प्लस कैसे आएगा, ये सिग्मा, सिग्मा प्लस का निशान है। जब ज़्यादा सारी रकमों को कम मतलब कंबाइन करके लिखना हो तो सिग्मा लिखते हैं कि इसका मतलब इन सारी रकमों का क्या है, प्लस करना, ऐड करना, ठीक है। तो ये शॉर्टकट तरीका है, ये हो गया, ठीक है। हमने इस क्लास में इन तीनों का जो ungrouped रॉ डाटा का mean median mode find out करना है, ठीक है। अब हमारे पास mean कितना आ गया, टू पॉइंट एट। कितना mean आ गया, टू पॉइंट एट। अब हमने अब हम इसी जैसा एक और क्वेश्चन कर लेते हैं झट से, फिर और आपको क्लियर हो जाएगा। तो सेकंड क्वेश्चन है ten thirty twenty thirty forty zero thirty. ये उन्होंने हमें स्टेटमेंट दिया। अब इसका हमने क्या फाइंड आउट करना है, mean. तो mean कैसे फाइंड आउट करेंगे, वही फॉर्मूला, सारी टर्म्स का क्या करना है, ऐड डिवाइडेड बाय जितनी टर्म्स है उसके साथ, ठीक है। तो चलिए सोल्यूशन लिखते हैं। अब चाहे आप ये इतना बड़ा लिख लीजिए, चाहे आप इसे, इसे क्या कहते हैं, सिग्मा, क्या कहते हैं, सिग्मा, ठीक है। तो वैसे लिखने लगी हूँ, mean का एक्स बार बराबर सिग्मा one two three four five six seven है, तो आई एक से लेकर कहाँ तक चलेगा, सेवन तक, X I divided by N, ठीक है। अब क्या लिखूंगी, ten plus thirty plus twenty plus thirty plus forty plus zero plus thirty divided by कितनी टर्म्स हैं, सेवन। तो अब इनको ऐड कीजिए, दस और तीस जोड़े चालीस, बीस साठ, तीस नब्बे, चार कितना हो गया एक सौ तीस, एक सौ तीस और तीस कितना हो गया एक सौ साठ बटे सेवन, ठीक है। अब ये डिवाइड नहीं होता, आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं या इसको आप डिवाइड भी कर सकते हैं पॉइंट्स में। वन सिक्सटी को सेवन से, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्स में से फोर गए टू, नीचे उतारा जीरो, फिर टू पे गया फोर्टीन, सिक्स जीरो। अब सेवन के टेबल पे सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स पॉइंट एट पे जाएगा तो हमें twenty two point eight answer आ गया। तो mean कितना आया मेरा ट्वेंटी टू पॉइंट एट हो गया ना आंसर, ठीक है। अब ये तो था रॉ डाटा। अगर हम इसी रॉ डाटा को फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के फॉर्म में दिखाएं तो फिर इसका mean कैसे फाइंड आउट करना है, अब हम यही करने लगे हैं। अभी तक हमने रॉ डाटा वाला क्वेश्चन किया कि जब हमें रॉ डाटा मिलेगा तब हमने उसका mean कैसे निकालना है, ऐसे एवरेज और फॉर्मूले से निकालना है, ठीक है। अब हमने इसका अगर हमारे पास यूनि डिस्ट्रीब्यूशन के रूप में हो, टेबल के रूप में हो, तब हमने इसका mean कैसे निकालना है वो देखना है। तो चलिए क्वेश्चन लिख लेते हैं पहले फटफट से। सैलरी है मेरे पास three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand and eight thousand, ठीक है। आगे नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ या वर्कर्स जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है वो है eight, twelve, ten, six, four, two, ये है। अब कहता कि कोई भी नंबर ऑफ किसी कंपनी की उन्होंने किया है ऐसे सेंसस जिसमें आठ एम्प्लॉयज़, आठ काम करने वाले ऐसे हैं जिनकी महीने की सैलरी कितनी है, तीन हज़ार पे, बारह लोगों की चार हज़ार पे, ये उन्होंने डाटा दिया। अब कहता कि find mean, mean find कीजिए। अब ये टेबल के रूप में हमने लिखा है ना, है तो ये ungrouped डाटा ही, पर टेबल के रूप में लिखा है। तो अब हमने इसका कैसे फाइंड आउट करना है mean, इसका mean कैसे फाइंड आउट करेंगे, दो चीजें ध्यान में रखनी है। पहली ये एफ है, एफ का मतलब फ्रीक्वेंसी। अब फ्रीक्वेंसी का पहला लेटर एफ होता है, इसलिए हम इसको एफ लिखते हैं। ये तो हमें पता ही है फ्रीक्वेंसी का मतलब हमने किया था कि, कि कोई भी चीज़ कितनी बार आती है उसे फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, इसका उसको एफ से डिनोट करते हैं। और ये जो फर्स्ट है इसको हम हमेशा लिखेंगे एक्स, ठीक है। अब हमने जब ऐसे तरह का डाटा आ जाए तो हमने mean कैसे फाइंड आउट करना है, हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, आमने सामने वाली रकमों को मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे। तो चलिए x को f से मल्टीप्लाई किया तो वैसे का वैसे लिखा जाएगा। अब जब ज़ीरो वाली रकम को मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे करते हैं, ज़ीरोस को छोड़ देते हैं, रकम को रकम से करते हैं। एट को थ्री से किया ट्वेंटी फोर, पीछे कितनी ज़ीरोस आएंगी तीन, तो वो लिख दिया। आगे ट्वेल्व को फोर से किया फोर्टी एट, पीछे कितनी ज़ीरोस आएंगी तीन, तो वो लिख दी। अब वन को फाइव से किया, यहाँ पे वन रकम है, यहाँ पे फाइव है, फाइव को वन से किया फाइव, कितनी जीरोस है टोटल वन टू थ्री फोर, तो पीछे कितनी जीरोस आएंगी फोर। सिक्स को सिक्स से किया थर्टी सिक्स, पीछे तीन जीरो। सेवन को फोर से किया ट्वेंटी एट, पीछे तीन जीरो। एट को टू से किया सिक्सटीन, पीछे तीन जीरो। अब ये हमने सारा निकाल लिया। अब हमने करना है इसका टोटल। टोटल करेंगे, ये लास्ट लाइन जीरो, उससे अगली लाइन भी सारी जीरो, ये जीरो जीरो ऐड की है जीरो, आगे आठ और चार ऐड के बारह, बारह में जीरो ऐड के बारह, बारह और छः अठारह, अठारह और आठ छब्बीस, छब्बीस और छः बत्तीस, बत्तीस का दो यहाँ पे तीन ऊपर, तीन दो पाँच, पाँच चार नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह और तीन सतारह, अठारह उन्नीस और बीस। तो ये आंसर आ गया टोटल। तो अब हमने मीन फाइंड आउट करना है। मीन का क्या हमारे पास होता है सिंबल, एक्स बार बराबर। अब हमने यहाँ पे फॉर्मूला लिखना है, चाहे तो आप वही वैसे वाले फॉर्मूला लिख लीजिए जैसे हमने पहले किया बड़े वाला कि एक्स वन एक्स टू, मतलब सारी रकम एक एक करके प्लस कीजिए। यहाँ पे हम लिखेंगे twenty four thousand plus forty eight thousand plus fifty six thousand, या फिर जो हमने सिग्मा वाला शॉर्टकट किया सिग्मा। अब यहाँ पे एफ एक्स दो लेटर यूज हुए हैं तो दोनों करेंगे। वहां पे हमारे पास सिर्फ एक्स वाला था तो इसलिए हमने यहाँ पे एक्स आई लिखा था। यहाँ पे हमारे पास दोनों है, एफ एक्स है तो एफ आई एक्स आई, ठीक है। आई कहाँ से है, वहां पे हमारे पास कितनी थी, वन से लेकर दस रकमें थी तो दस तक चलाया था। यहाँ पे हमारे पास वन से लेकर कितनी रकमें हैं, one two three four five six रकमें हैं तो छह तक चलाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हमें ये तो पता है कि इसे क्या बोलते हैं, सिग्मा, मतलब क्या होता है, ऐड। शॉर्टकट में ये तो छह रकमें हम फिर भी लिख सकते हैं, जब ज्यादा रकमें हो पंद्रह बीस पच्चीस हो तब ऐसे शॉर्टकट तरीका अपनाते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसको खोल कर लिखूं तो पहले आई की जगह वन फिल करूंगी क्योंकि वन से शुरू है, तो F one X one plus फिर एफ टू एक्स टू फिर एफ थ्री एक्स थ्री, ठीक है। इस तरह हमने कहाँ तक जाना है, सिक्स तक, तो F four X four plus F five X five plus F six X six divided by N होता था हमारा। अब यहाँ पे एन ये छः नहीं देखनी, क्यों, यहाँ पे एन होगा इसका टोटल, क्यों देखिए तीन हजार कितने लोग लेते हैं, आठ, इसका मतलब तीन हजार आठ बार लिखा जाएगा। चार हजार कितनी बार लिखा जाएगा, बारह बार, तो इसका मतलब ये सारी रकमें ये इतनी इतनी बार लिखी जाएंगी तो वो असली डाटा आएगा ना, तो इसका मतलब एन वो बनेगा। अब यहाँ पे एन का मतलब है समेशन एफ, मतलब एफ की रकमों का जोड़। तो ये आठ और बारह बीस, बीस और दस तीस, तीस और छः छत्तीस, छत्तीस और चार चालीस, चालीस और दो बयालीस, ठीक है। तो एन कितना हो गया, समेशन एफ, ठीक है। यहाँ पे भी आप आई वन से सिक्स चला सकते हो, नहीं तो सिंपल, क्योंकि एफ का मतलब सारी रकम बार बार, तो समेशन का मतलब ऐड, तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कितना आंसर आया, हम टोटल सीधा लिखने लगे हैं तो क्या आएगा टू जीरो टू, ये आपको खोल कर लिखने की जरूरत नहीं, हमने ये लिखा ही है, ठीक है। डिवाइडेड बाय ये टोटल कितना है फोर्टी टू, ये हमारा मीन आ गया। अब आप इसको अगर कट करना चाहते हो, किसी टेबल पर डिवाइड करके करना चाहते हो, वैसे भी कर सकते हो, अगर नहीं होता तो यहाँ तक भी ठीक है, ठीक है। ये तो था हमने मीन। अब हमारी सेकंड टर्न है, जो हमने सेकंड करना है वो है मॉड।
बहुत इजी है, सबसे इजीएस्ट है मेजर mode. क्या है इसको बोलते हैं, इसका मतलब है द मोस्ट फैशनेबल वैल्यू। मतलब आप सोच रहे होगे कि फैशन का यहाँ पे क्या काम आ गया मैथ्स में। देखिए फैशन का मतलब होता है, जैसे हम कहते हैं ना कि आजकल ये चीज़ बड़ी ट्रेंड में है, मतलब कि इस चीज़ को लोगों द्वारा बहुत पसंद किया जा रहा है, उसी को ट्रेंड बोलते हैं ना। तो mode का मतलब है कि जिस डाटा में, जिन रकमों में कोई एक रकम या दो रकम सबसे ज्यादा बार आई हो, उसे कह देते हैं फैशनेबल वैल्यू। या कहते हैं कि द मोस्ट अकरिंग, मतलब जो सबसे ज्यादा बार कोई भी वैल्यू, कोई भी टर्म आई है, उसे कहते हैं मोस्ट अकरिंग वैल्यू, और वही mode होता है। इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, कुछ नहीं है, सिंपल देख के ही आंसर करना है। जैसे हमने ये mean के लिए पहला क्वेश्चन किया था 2 3 4 5 0, तो अगर इसी क्वेश्चन को लें फिर देखें 2 3 4 5 0 1 3 3 4 3, ठीक है। अब इसमें हमने mode ढूंढना है, तो mode देखिए कौन सी रकम सबसे ज्यादा बार आई है, 2 एक बार आया है, 3 कितनी बार आया, 1 2 3 4, 4 दो बार आया, 5 एक बार आया, तो सबसे ज्यादा बार कौन सी रकम आई है, 3 है ना। तो इसका सोल्यूशन क्या हो गया, mode क्या हो गया हमारे पास, 3। जो रकम, रकम लिखनी है, ये नहीं लिखना कि कितनी बार आया, जो रकम सबसे ज्यादा बार आई है वो रकम आंसर है, ठीक है। अब एक दूसरा क्वेश्चन हमने ये किया था, तो इसका देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन क्या था। तो 10 30 20 30 40 0 30 ये है। अब इसका mode अगर हम देखें तो इसमें से सबसे ज्यादा बार कौन सी रकम आई है हमारे mode में, अ, 10 30 10 एक बार आया, 30 1 2 3 तीन बार आया, 20 भी एक बार आया, तो सबसे ज्यादा बार कौन सी रकम आई है, 30, तो आंसर क्या हो गया, 30, ठीक है। ये है ना mode. Mode तो सबसे इजी है, कोई फॉर्मूला नहीं लगाना, कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, बस देखना ही है कौन सी टर्म सबसे ज्यादा बार आई है, वो mode है। अब हमने mean भी सीख लिया या एवरेज भी सीख ली, इसको समेशन मतलब इसको, इस साइन को सिग्मा बोलते हैं, मतलब क्या इसका ऐड करना, सम करना, जोड़ करना, ठीक है। और अब हमने mean दोनों तरह में सीख लिया, रॉ डाटा या जब डाटा को ungrouped फ्रीक्वेंसी के रूप में इस टेबल के रूप में दिया जाता है तब भी हमने सीख लिया। अगर हम mode इसमें देखें, इस तरह के क्वेश्चन में mode देखें तो सबसे ज्यादा बार कौन सी रकम आई है, देखिए ये 8 बार आई है रकम, ये कितनी बार आई है, 12 बार, ये 10 बार, तो इसका मतलब यहाँ पे सबसे बड़ी रकम कौन सी है, 12। कौन सी रकम 12 बार आई है, 4000। तो इस क्वेश्चन का आंसर मेरे पास क्या होगा, इस थर्ड का mode कितना होगा मेरे पास, ये होगा मेरे पास 4000। कितना होगा mode मेरे पास, चार हजार, क्योंकि सबसे ज्यादा बार चार हजार आया ना बारह बार, तो इसका मतलब इसका आंसर मेरा क्या है, चार हजार। ठीक है, अब हमने mean और mode दोनों सीख लिए। आपने अपनी फोर्टीन्थ चैप्टर का जो फोर्टीन पॉइंट फोर एक्सरसाइज है उसमें इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस दिए हैं, आपने उससे प्रैक्टिस करनी है। अगले लेक्चर में हम मीडियन जो है वो करेंगे। ठीक है, thank you, have a nice day.